जय हिंद दोस्तों, मैं अरविंद जोशी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel the Shrinkhala classes पे। दोस्तों आज मेरे पास है यूपी पीएससी 2016 ए आर ओ और आर ओ का पेपर। ये री एग्ज़ाम हुआ है, री एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है, री एग्ज़ाम हुआ है जो आज के दिन 20 सितंबर 2020 को संपन्न हुआ। तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए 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 हैं और रीजनिंग के सभी क्वेश्चनों का अच्छे से सॉल्व कर कर देखेंगे, पूरे क्वेश्चन का अच्छे से एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि आगे आने वाले एग्जाम में क्या ये हमारे लिए हेल्पफुल हैं। और होते ही हैं, जो भी प्रीवियस ईयर होता है वो काफ़ी हमारे लिए हेल्पफुल होता है। मैंने प्रीवियस ईयर पेपर कराया था तो वो आप लोगों ने देखा और उम्मीद करता हूँ आप लोगों से उससे कुछ ना कुछ ज़रूर मदद मिली होगी। तो दोस्तों आइए देखते हैं और क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करते हैं। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास है, ये रीजनिंग का डायरेक्शन से क्वेश्चन है। तो इसमें क्या है, मोहित अपने घर से पश्चिम की दिशा में पंद्रह किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़ा और बीस किलोमीटर चला, फिर वह पूर्व की ओर मुड़ा और कितना चला, पच्चीस किलोमीटर चला, फिर वो किधर मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा, बाएं मुड़कर फिर बीस किलोमीटर फिर चला। और अब बता, अब ये पूछ रहा है कि वो अपने घर से कितनी दूर है। तो देखिए ये तो बीस और बीस दोनों पैरेलल लाइन हो गई, बचा हमारे पास ये, ये हो गया पंद्रह और ये पच्चीस, तो पच्चीस माइनस पंद्रह कितना होता है दस, तो वो अपने घर से दस किलोमीटर की दूरी पे है। दूसरे नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अन्य तीन से भिन्न है। तो देखिए इसमें क्या है, अगर हम देखेंगे तो इसमें एक रूल फॉलो हो रहा है और सम ऑफ डिजिट का। अगर तेरह प्लस सॉरी नौ प्लस चार करेंगे तो तेरह आ जाएगा, सात प्लस छः प्लस सात करेंगे तो तेरह आ जाएगा, और आठ पाँच भी तेरह होता है, और ये अपने आप में तेरह दिया हुआ है। तो इसमें से तीनों में से भिन्न संख्या कौन सी होगी, तो वो हमारे पास यही डी नंबर होगा, तेरह। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन का। इसमें दिया है ए बी का भाई है, तो ए जो है वो बी का क्या है, भाई है, मतलब कि ये पुरुष है। सी का डी, सी का विवाह डी से हुआ है, तो अभी इनका रिलेशन रहने देते हैं। यदि सी बी का भतीजा है, यदि सी क्या है बी का भतीजा है, तो हम मान कर चलते हैं कि ये इसका बेटा होगा और ये इन दोनों का विवाह हुआ है, सॉरी ये डी है, डी का विवाह हुआ है सी के साथ, सी के साथ विवाह, अगर इसका भतीजा है तो ये पुरुष हो गया अब इसमें पूछा है ए का डी से क्या संबंध है, इसका इससे क्या संबंध है। तो ये सिंपल देखिए, ये पॉजिटिव है तो सास होगा नहीं, ये ऊपर है जनरेशन में तो दामाद या पुत्रवधू तो होगा नहीं, तो हमारे पास ए ऑप्शन ससुर सही होगा, यानी कि लगभग ये पिता तुल्य है, तो ये इसकी वाइफ होगी तो वो ससुर होगा ही रिलेशन में। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश में किसान समृद्धि योजना का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो जो ये किसान समृद्धि योजना है इसका गठन हुआ था, चौथे का हमारे पास बी ऑप्शन होगा 2017 में। निम्नलिखित जनपदों में जनपदों में से किसमें साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये है श्रावस्ती, श्रावस्ती में सबसे कम है। उत्तर प्रदेश राज्य में कुल सिंचित क्षेत्र का नहर, जो नहर से सिंचाई होती है उसका कितना प्रतिशत है? तो 30% समथिंग कुछ है, तो 30% यहाँ पे आंसर सही होगा। आगे देखते हैं, ये सूची मिलान करना है, सतवां नंबर क्वेश्चन इसमें दिया है। अब देखिए, सभी जानते हैं कि पीतल का आ, सामान जो है वो मुरादाबाद में बनता है, और ये जो खेल का सामान है नंबर सी, खेल का सामान सभी क्या बनता है, मेरठ में बनता है। तो अगर हम सी को ही मिला दें, सी खेल का सामान मेरठ, सी का पहला, तो हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। बी ऑप्शन क्या होता है, बिल्कुल सही हो जाता है। अगर आपको एक पता है, बस सी वाला अगर पता है, सी मेरठ मतलब खेल का सामान जो है मेरठ में बनता है, तो आप सभी सही कर लें, आपको ज़्यादा फिर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आगे चलते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन पे लिखा है उत्तर प्रदेश के कुछ लोक नृत्य, ठीक है, तो लोक सॉरी लोकगीत है, लोकगीत, तो उत्तर प्रदेश के जो लोकगीत है वो बिरहा हो गया, चैती हो गया, ढोला हो गया। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य, लोक नृत्य में देखिए चारकुला हो गया, कर्मा हो गया, पांडव हो गया। और देखिए बिहू घूमर, ये घूमर तो राजस्थान हो गया, भांगड़ा पंजाब हो गया, कथकली केरल हो गया, तो ये सब दूसरे राज्य के हैं। तो हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। व्यापारिक सुविधा केंद्र एवं क्राफ्ट म्यूजियम की स्थापना उत्तर प्रदेश में हुआ है, तो ये आ, हुई तो ये किस जनपद में हुआ? ये वाराणसी में। इफ्को यूरिया उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थान पे है? तो आंवला में है। उत्तर प्रदेश से काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं और बड़े ही रिपीट टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए इसमें क्या है, सुमिलित नहीं, इसमें कौन सा सुमिलित नहीं है? तो बारह नंबर में हमारे पास देखिए नागरिकता भाग दो में है, ये संसद जो संविधान है हमारा उसका भाग है और ये प्रावधान है। बी जो है, बी ही हमारा ये गलत है, सम्मिलित नहीं है और यही हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। आगे चलते हैं, आप लोग मिला लीजिएगा, देखिएगा आप लोगों का कितना सही होता है। ये देखिए कथन और कारण है। कथन और कारण में राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग संसद के कानूनों तथा राज्य में लागू कानूनों का अनुपालन सुनिश्चित करने हेतु होता है। और कारण ये है, अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करके भारत सरकार राज्यों को आवश्यक निर्देश दे सकती है, आवश्यक निर्देश दे सकती है। तो तेरह का जो ऑप्शन सही होगा वो होगा बी ऑप्शन सही होगा, मतलब दोनों सही हैं और ए जो है ये ए मतलब कि वो मतलब कि आर जो है ए का व्याख्या नहीं कर रहा है, मतलब दोनों सही है, मतलब वो व्याख्या नहीं कर रहा है। कारण जो है वो ए के लिए मतलब कि सुटेबल नहीं है। आगे देखते हैं, अब देखिए ये अनुसूची है, अनुसूची है और इसमें मिलान करना है। तो सभी जानते हैं आठवीं अनुसूची जो है वो भाषा के लिए है और दसवीं दल बदल के लिए है। ये दो, ये दो तो मतलब कि एकदम कंफर्म है, सभी लोग जानते हैं। तो देखिए हमारे पास जो ऑप्शन डी है, sorry option D, option D बिल्कुल सही होगा। देखिए आठवीं अनुसूची बी का वन, अगर बी का वन आपको पता है तो आप खेल गए गेम, हो गया आपका आंसर सही हो गया। कह रहे हैं ना, मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, बहुत मतलब कि ऐसे जितने भी क्वेश्चन थे काफ़ी इजी इजी टाइप के। निम्नलिखित में से कौन सही सुमिलित नहीं है, तो इसमें से देखिए अंतर्राज्य परिषद ये सही है, 1960 में इसका गठन हुआ था, क्या स्थापना हुआ था। नेशनल विकास डेवलपमेंट, तो एनडीसी जो है, एनडीसी अब ख़त्म कर दिया गया है, लेकिन फिर भी यही ये इसका विकास, ये कब स्थापना कब हुआ था इसका, तो बावन में हुआ था, उन्नीस सौ बावन में हुआ था, लेकिन यहाँ चौवन दिया तो यही सुमिलित नहीं है, मतलब कि यही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। सोलह नंबर देखते हैं, ये भी ए, कथन और कारण से रिलेटिव है। सोलह नंबर में नंबर में हमारे पास सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। सी ऑप्शन देख लीजिएगा, पहला वाला जो ए है वो सत्य है और आर जो है असत्य है। आगे चलते हैं, हमारे पास सत्रहवां नंबर, हरित ब्रांड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो सत्रहवां का हमारे पास बी, हरित ब्रांडों को सर्वप्रथम 2007 में नहीं 2009 में यूरोपियन निवेश कोष ने जारी किया था। ठीक है, तो 2009 में जारी किया था, न कि 2007 में, तो यही गलत है और यही ऑप्शन सही होगा।
डिफेंस, डिफेंस एक्सपो और आ, उनके स्थान को विभिन्न वर्षों के साथ मतलब सम्मिलित करना। अब देखिए पहले क्या होता था, करंट का क्वेश्चन पूछता था डिफेंस एक्सपो इस, इस मतलब इस सन में, जैसे 2020 में कहाँ हुआ, तो 2020 में हैदराबाद में हुआ, ठीक है। तो इसमें क्या किया, सम्मिलित करना है। अब सम्मिलित करना है, सॉरी 2020 में हैदराबाद में नहीं हुआ, लेकिन देखते हैं कहाँ हुआ है। 18 का हमारे पास बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ये बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। बी ऑप्शन में है ए का दूसरा, मतलब 2016 में जो था वो दक्षिण गोवा में हुआ था। बी का पहला 18 में चेन्नई में हुआ। सी का चौथा उन 2019 का हैदराबाद में हुआ था और 2020 का कहाँ हुआ, लखनऊ में हुआ। ओके, डिफेंस एक्सपो। आगे चलते हैं, एक हमारा बी ऑप्शन ये सही होगा। 19 का कथन कारण वाला फिर आ गया, तो इसमें क्या है, इसका ऑप्शन जो होगा 19 का ऑप्शन ए सही होगा। ऑप्शन ए मतलब कि दोनों ए और तथा आर सत्य हैं, आर ए का सही व्याख्या करता है, मतलब शिक्षण एवं संस्कृति, संस्कृति के लिए सांस्कृतिक संसाधन एवं प्रशिक्षण केंद्र मतलब सीसीआरटी की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी। ये बात बिल्कुल सही है। सी C C R T C C R T का उद्देश्य शिक्षण को, शिक्षा को संस्कृति से जोड़ना था, तो ये बिल्कुल सही है। इसीलिए इसका सीसीआरटी का ये क्या स्थापना किया गया था। कब किया गया था, उन्नीस सौ उन्यासी में। आगे चलते हैं। बांग, ये है बांग्ला उत्सव, तो ये मेघालय का है। बांग्ला उत्सव मेघालय में मनाया जाता है। जीवाश्म ईंधन में एकमात्र ऊर्जा का स्रोत, स्रोत तो वो सूर्य है, सबसे बड़ा ऊर्जा का स्रोत सूर्य है, सभी लोग जानते हैं। पारिस्थितिक तंत्र का प्रेरक बल होता है तो सौर ऊर्जा होता है। पारिस्थितिक तंत्र का प्रेरक बल जो होता है वो भी सौर ऊर्जा होता है। ये मतलब कि पृथ्वी पर पाया जाने वाला या प्राकृतिक पर, प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर तत्व क्या होता है, ये है हीरा। बहुत ही मतलब पुराना क्वेश्चन और कभी-कभी एग्जाम में पूछ दिया जाता है और बहुत ही सिंपल। निम्नलिखित में से कौन सा लौह धातु के क्षरण में सहायक है, तो ऑक्सीजन और नमी दोनों चाहिए तभी मतलब कि उसमें जंग लगेगा। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग होता है, तो सोनार।
रामसार सम्मेलन संबंधित है, तो ये रामसार जो सम्मेलन है ये संबंधित है आर्द्रता संरक्षण, आर्द्र भूमि संरक्षण से, मतलब वेटलैंड कंजर्वेशन। ये देखते हैं सूची वन से सूची टू को मिलाना है, सूची वन से सूची टू को मिलाना, तो सत्ताईस का हमारे पास देख लेते हैं। विटामिन के, विटामिन के अल्फा अल्फा से मिलता है, विटामिन डी यकृत में होता है, और विटामिन सी जो नींबू में, और विटामिन ई जो है गेहूं भ्रूण तेल में। तो हमारे पास डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। के डी से मैच करेगा और बी सी से तीसरे से मैच होगा, और विटामिन ए ई जो होगा वो गेहूं के भ्रूण तेल से, और विटामिन सी जो है वो नींबू में, सभी लोग जानता है। आगे चलते हैं। लाठी क्लब का स्थापना किसने किया था? तो लाठी क्लब का स्थापना बाल गंगाधर तिलक जी ने किया था। ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, क्योंकि अभी इस धरती पर ही बहुत काम किया जाना है। ये कथन स्वामी ईश्वरचंद विद्यासागर जी का था। इसको सुमिलित, इसको क्या करना है, इसको करना है मतलब कि काल अनुक्रम अनुसार व्यक्त, मतलब इसको अरेंज करना है। तो इसको अरेंज करना है तो इसका हमारे पास ऑप्शन बी सही होगा। तीसरा, तीसरा मतलब पहले बक्सर युद्ध हुआ, फिर उसके बाद इलाहाबाद की संधि हुई, फिर सॉरी बक्सर युद्ध हुआ, फिर क्लाइव पुनः आया, फिर इलाहाबाद की संधि हुई, फिर वारेन हेस्टिंग का भारत आगमन। मतलब कि तीसरा ये मतलब पहले स्थान पे होगा, फिर उसके बाद ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। ओके, आगे चलते हैं। आगे इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ, मतलब कि ए का ए का चौथा, ए का चौथा हो जाएगा, तो हमारे पास बी ऑप्शन जो है इकतीस का वो सही हो जाएगा। ओके, बस ए, एक आपको इलाहाबाद की अगर संधि याद है तो आप आराम से इसको कर ले जाएंगे, क्योंकि ये आपको तो याद होगा इलाहाबाद की संधि जो हुई थी वो बक्सर के युद्ध के बाद हुई थी। अभी पिछला क्वेश्चन ऐसा ही था, तो बक्सर के युद्ध के बाद हुई थी इलाहाबाद की संधि, तो चौंसठ में युद्ध हुआ था तो पैंसठ में संधि होगी, बाकी सब नीचे हैं। तो अगर आपको ये थोड़ा सा भी रहेगा तो आप कर ले जाएंगे। रज्मनामा ये किसका अनुवाद है? ये महाभारत का अनुवाद है। आगे चलते हैं।
अब इसको भी काल अनुक्रम के अनुसार लिखना है। तो तैंतीस का हमारे पास होगा, तैंतीस का बी, तैंतीस का बी ऑप्शन होगा। मतलब कि पहले हुआ था चंदेरी का युद्ध, फिर चौथा नंबर पे चौसा का युद्ध हुआ था, फिर कन्नौज का युद्ध हुआ, कन्नौज का तीसरे नंबर पे युद्ध हुआ, फिर क्या बचा हमारे पास, तालीकोटा का युद्ध, तो ये चौथे नंबर पे हुआ। आगे चलते हैं, आप लोग अपना मिलाते रहिएगा, आप लोगों ने कितना सही किया है कितना नहीं किया है वो आप कमेंट कर कर बता दीजिएगा। चौंतीस, चौंतीस का ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। पहले तीसरा नंबर पूर्ण राष्ट्रीय स्वतंत्रता की घोषणा की गई, उसके बाद सबने अवज्ञा आंदोलन, फिर इरविन समझौता, फिर पूना पैक्ट। आगे चलते हैं, इसमें भी सूची वन और सूची टू को मिलाना है, सूची वन और सूची टू को इसमें मिलाना है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। पहला का होगा इंडियन एसोसिएशन, दूसरे पर सुरेंद्र नाथ बनर्जी, बी होगा पूना सार्वजनिक सभा, तीसरा नंबर महादेव गोविंद रानाडे, और उसके बाद हो जाएगा सी का चौथा बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन फिरोज शाह मेहता, और पहला डी का पहला हो जाएगा ये आनंद चार्लू, मद्रास महाजन सभा। आगे चलते हैं, इंपीरियल गैजेटियर, गैजेटियर के संकल्पकर्ता कौन थे? संकलनकर्ता, सॉरी संकलनकर्ता, इंपीरियल गैजेटियर के संकलनकर्ता कौन थे? तो ये है संकलनकर्ता में हमारे पास है छत्तीस का, छत्तीस का बी, विलियम विल्सन हंटर। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, सैंतीस नंबर, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कलकत्ता, पहला कथन है कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा की गई थी, ये कथन सही है। लेमिस्टर इस न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश थे, तो ये गलत है। तो ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा, न्यायाधीश कोई और था। प्रमाणिक बीज के थैले पर प्रयोग किए जाने वाला टैग क्या है? तो प्रमाणिक जो होता है सर्टिफाइड टैग होता है वो ब्लू होता है, रजिस्टर, रजिस्टर का पर्पल होता है, और फाउंड, फाउंडेशन टैग जो होता है वो वाइट होता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है।
थर्टी नाइन उनतालीस का निम्नलिखित में से आ, कौन एक सुमिलित है? अभी देख इसमें इसमें बताना है कौन सा एक सुमिलित है। तो Etawah pilot project Albert Mayer Mayer B Albert Mayer B वाला हमारा ऑप्शन सही होगा। चालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिखाना कौन सा सुमिलित नहीं है। तो आलू कहाँ है? आगरा में है, आगरा में है और यहाँ फर्रुखाबाद दिया है, तो यही सुमिलित नहीं है और यही ऑप्शन हमारा सही होगा। आगे देखते हैं, देश की अपनी इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा फरवरी 2020 में पब्लिक प्राइवेट साझेदारी मॉडल के अंतर्गत शुरू करने वाला राज्य, तो ये है महाराष्ट्र। करंट से क्वेश्चन था ये। ये deposit insurance and credit guarantee insurance निगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये दोनों कथन सही है। ये दोनों कथन भारतीय रिजर्व बैंक की एक सहायक है और एक लाख पहले डिपॉजिट थी, अब बढ़ाकर पाँच लाख कर दिया गया है, इसी वजह से ये ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आगे चलते हैं, इसमें दिखाना था कि मतलब कौन सा बैंक कौन सा बैंक है, जैसे कि ये निजी बैंक कौन सा है, सरकारी बैंक कौन सा है, प्राइवेट कौन सा, मतलब यही प्राइवेट गवर्नमेंट यही बताना था। तो हमारे पास तिरालीस का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। इंडियन जो बैंक है ये सार्वजनिक बैंक बैंक है और आई आई सी आई सी बैंक जो है वो कौन सा बैंक है? ये प्राइवेट बैंक है, ये पब्लिक बैंक बैंक है, ये प्राइवेट हो गया। और ये C C I T I bank जो है ये फॉरेन बैंक हो गया। और श्रावस्त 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 बैंक जो है ये कारपोरेट बैंक हो गया। आगे चलते हैं, डी ऑप्शन बिल्कुल इसका सही है। कथन कारण में चौवालीस नंबर, इसका भी ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ऑपरेशन ट्विस्ट के अंतर्गत आरबीआई एक ही समय में अल्पकालीन प्रतिभूतियों को बेचकर दीर्घकालीन प्रतिभूतियों को खरीदता है। इस ऑपरेशन का मुख्य उद्देश्य दीर्घकालीन निवेश को बढ़ाना है। तो ये बिल्कुल सही होगा, ये वाला सही होगा, दोनों कथन सही है वो, और आर जो है एक ही पूर्ण व्याख्या करता है। इसमें निम्नलिखित में से व्यवसाय का सामाजिक उद्देश्य तो रोजगार सृजन करना, रोजगार सृजन करना या एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें नगरीकरण का स्तर सबसे निम्न है? तो ये पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में नगरीकरण का स्तर जो है सबसे निम्न है, मतलब रूरल एरिया वहाँ सबसे ज़्यादा है। ये जरवा जनजाति जो है ये अंडमान निकोबार में पाई जाती है।
ये फिर सुमिलित करने के लिए आ गया। तो ये जागुड़ा जो है, जा जादूगुड़ा, जादूगुड़ा जो है ये हमारे पास रहेगा जादूगुड़ा यूरेनियम के लिए। तो सी का दूसरा, सी का दूसरा अड़तालीस नंबर सी, सी ऑप्शन सही है, सी का दूसरा। तो अगर आपको ये पता है तो आप ये क्वेश्चन कर ले जाएंगे। बहुत सारा है, मतलब मिलान करने के लिए आपको दो चार ऑप्शन है, अगर एक ऑप्शन कोई सही से पता पता रहता तो आप कर ले जाते हैं। ओके, तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको लाइक करें और आप अपना लिखिएगा ज़रूर कितना कितना आप लोगों ने कर कर आए हैं। ठीक है, भारत में मानसून की उपस्थिति उत्पत्ति निम्नलिखित में किन पवनों के द्वारा होती है? तो ये हमारे पास होती हैं दक्षिण पश्चिम पवनों के द्वारा। मानसून मतलब कैसे आता है? तो इन्हीं पवनों के द्वारा आता है, दक्षिण पश्चिम मानसून, और सबसे ज़्यादा बारिश इसी मानसून से होती है। निम्नलिखित में से किस राज्य के कर्क रेखा नहीं गुजरती? तो ये मणिपुर से नहीं गुजरती। हजार बार क्वेश्चन ये मतलब कि एकदम पेट को मतलब आता ही आता है और बहुत बार एग्जाम में पूछ भी दिया गया है। अब इसमें क्या है, इसमें मतलब देश दिया है, राजधानी दिया है, तो इक्यावन में देश और राजधानी, तो सी नंबर हमारा बिल्कुल सही होगा। देखिए ए का म्यांमार की राजधानी क्या हो जाएगी? यंगून हो जाएगी। कंबोडिया की राजधानी हो जाएगी नाम पेंग पेन, और वियतनाम की हनोई हो जाएगी। बहुत इजी है, सबको पता है वियतनाम की हनोई। लाओस की V N T S T S V N T S, ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ भी क्या करना है, नदी और शहर मिलाना है। तो डेन्यूब नदी जो होगा, डेन्यूब वो वियना के किनारे होगा। वियना मतलब कि पवन का ऑप्शन डी, देखिए डी का वन, डी का वन कर दिया और बाकी सब अपने आप मिल मिल गया। ठीक है, डी ऑप्शन डेन्यूब वियना नदी के किनारे, वियना के किनारे, डेन्यूब नदी के किनारे कौन सा शहर है? वियना। आगे जुलाई 2020 में भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया प्रेरक दौर सम्मान निम्नलिखित में से किस किससे संबंधित है? तो ये हमारे पास किससे संबंधित था? तिरपन का सी ऑप्शन सही है, अपशिष्ट प्रबंधन और शहर की स्वच्छता स्थिति के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। तिरपन चौवन नंबर में क्या है? अनुसूचित जनजाति 2011 के जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति जो है वो किस राज्य में नहीं है? तो ये नागालैंड में नहीं है।
नागालैंड में नहीं है। और उसके बाद नागालैंड में लद्दाख, सॉरी लद्दाख कह रहा हूँ, लक्षद्वीप में नहीं है और अंडमान निकोबार में नहीं है। ये कुछ स्टेट है जहाँ पे ये शेड्यूल कास्ट नहीं है और शेड्यूल ट्राइब जो है वो हरियाणा में नहीं है। ये क्वेश्चन मतलब आ जाता है, कभी ये पूछता है कभी ये शेड्यूल ट्राइब वाला पूछ देता है या तो और उसमें हरियाणा में शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल जो ट्राइब हैं, जनजाति हैं, वो नहीं है, ठीक है, एक भी नहीं है। भारत सरकार द्वारा जून जुलाई 2020 में मनाया गया संकल्प पर्व संबंधित है, तो जो संकल्प पर्व था ये वृक्षारोपण से, ट्री प्लांटेशन से। नील क्रांति ये मछली के लिए, सी छप्पन का सी। आगे चित्रकूट, चित्रकूट जो जलप्रपात है ये इंद्रावती नदी पे है। कुमाऊनी हिमालय मतलब किस किन नदियों के बीच में है, तो ये सतलज और काली नदी के बीच में है। ऑप्शन सी। राष्ट्रीय वनीकरण एवं पारिस्थितिक विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। ऑप्शन बी उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। साठवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक उनतीस जून 2020 को मनाए गए सांख्यिकी दिवस का विषय थीम था, तो यह था सतत विकास लक्ष्य। आगे चलते, किस बॉलीवुड अभिनेत्री ने वर्ष 2020 में पद्मश्री पुरस्कार जीता था? कंगना रनौत, काफ़ी न्यूज में भी इस टाइम हैं ये। जनवरी 2020 में कितने पद्म विभूषण पुरस्कार मरणोपरांत दिए गए? तो चार दिए गए थे, मरणोपरांत मतलब मरने के बाद। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा किसे coaches life time achievement award से सम्मानित किया गया? तो ये थे हमारे पुल पुल्लेला गोपी चंद, पुल्लेला गोपी चंद जी को। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस ये मनाया जाता है इक्कीस फरवरी को। भारतीय नौसेना द्वारा पैंसठ नंबर क्वेश्चन, भारतीय नौसेना द्वारा जनवरी 2020 में शुरू किया गया ऑपरेशन वनीला, ऑपरेशन वनीला आपदा प्रबंधन के लिए, आपदा प्रबंधन के लिए ये ऑपरेशन चलाया गया था। ये काफ़ी पूछा गया था, बीईओ में भी शायद ये वाला क्वेश्चन आया था। संयुक्त सैनिक प्रशिक्षण अभ्यास अजय वरियार, अजय वारियर, यहाँ लिखा है वारियर, यहाँ वारियर लिखा, हाँ वारियर 2020 ये होता है इस भारत और यूनाइटेड किंगडम, भारत और यूके के बीच में होता है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है।
सिक्सटी सेवन, एक भारत श्रेष्ठ भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे दोनों ही कथन सही है। यह अभियान दस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी 2020 तक चला। इसका उद्देश्य देश में विभिन्न सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा राष्ट्रीय एकता को मजबूत करना है। आगे चलते हैं, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। देखिए इसमें क्या है, C A R P E T को इस टाइप में लिखा है। अब देखिए इसने लिखा कैसे है, जो लास्ट वाला टी लास्ट वाला है उसको पहले ला दिया है, टी को पहले ला दिया है, फिर उसके बाद जो पहला बचा उसको छोड़ दिया एज it is. फिर क्या किया है, फिर इधर क्या बचा, ई बचा, ई को फिर ला दिया, फिर जो बचा फिर उसको एज it is कर दिया, फिर ए को फिर रख दिया। तो इसमें देखिए क्या करेगा, पहले एल को लाएगा, एन को एज it is रख देगा, फिर फिर उसके बाद ए को लाएगा, फिर उसके बाद ए बचा, एन के बाद ए बचा, फिर ए को एज it is रख देगा। तो देखिए एल एन डबल ए बस एक में है, सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। एक रेल रेलगाड़ी तीन मिनट विलंब से चल रही है। सिक्सटी नाइन उनहत्तरवां नंबर क्वेश्चन है। एक रेलगाड़ी तीन मिनट विलंब से चल रही है और आगे वह प्रत्येक तीन सेकंड विलंब होती जा रही है, प्रत्येक मिनट तीन सेकंड विलंब होती जा रही है। तो बताइए कि रेलगाड़ी कितने मिनट के बाद पूरा एक घंटा विलंब हो जाएगी। मतलब देखिए क्या है इसका क्वेश्चन का कहने का मतलब ये है कि गाड़ी तीन घंटे तीन मिनट पहले ही लेट हो चुकी है और हमें गाड़ी को एक घंटा विलंब करवाना है, मतलब लेट करवाना है, तो हमें फिफ्टी सेवन मिनट और गाड़ी को लेट करवाना है। तो ये हमें कितने मिनट में लेट हो जाएगी। अब देखिए एक मिनट में तीन सेकेंड लेट हो रही है, तो तीन सेकेंड को अगर हम मिनट में बदल लें तो तीन बटे सात मतलब एक बटे बीस, ये हो जाएगा मिनट, एक बटे बीस मिनट। अब देखिए क्या है, अगर एक मिनट में इतना इतना जो है लेट हो रही है तो इतना में मतलब संतावन मिनट हमको लेट कराना है तो कितना में होगा। तो इसका सिंपल सा ये फंडा है। देखिए संतावन मिनट हमें लेट कराना है तो हम क्या करेंगे, इससे क्या करेंगे, इससे उसको डिवाइड करेंगे, मतलब कि गुणा करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, बीस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा, मतलब कि एक मिनट में हमारे पास एक बटे बीस मिनट गाड़ी लेट हो रही है, तो कितने मिनट में, कितने मिनट में मतलब संतावन मिनट में कितना मिनट मतलब में हो जाएगी, ठीक है, मतलब ऐसे। आइए देखते हैं ऐसे फिर से, मतलब कि एक मिनट में हमारी गाड़ी जो है कि एक बटे बीस मिनट लेट हो रही है, तो कितना मिनट में फिफ्टी सेवन में हो जाएगी, तो one upon one upon twenty हो जाएगा। तो ये ट्वेंटी क्या ट्वेंटी ऊपर जाएगा, तो फिफ्टी सेवन इंटू ट्वेंटी, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन फोर ज़ीरो, तो इतना मिनट में गाड़ी पूरी की पूरी एक घंटे विलंब में हो जाएगी, मतलब ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन काफ़ी अच्छे आए हुए हैं, और बस अच्छे क्या मतलब थोड़ा सा, हाँ आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा। देखिए अब क्या है इसमें, एच और ई को इकतालीस लिखा है और शी एस एच ई को उनचास लिखा है, तो टी एच ई एम को कितना हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या किया है इसने, अगर हम इसका एच का कितना होता है आठ होता है, ई का फाइव होता है, अगर इससे देखें तो हमारा नहीं आ रहा है, तो हम क्या कर इसको देखें एक बार रिवर्स करके देखते हैं। मतलब कि रिवर्स करने का मतलब यह है कि इसका अपोजिट वर्ड क्या होगा, तो एच का अपोजिट क्या होता है, एस होता है, एस का कितना होता है उन्नीस होता है, और ई का अपोजिट क्या होता है वी होता है, बी का कितना बाईस बाईस होता है। अब दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास इकतालीस आ जाएगा। उसी प्रकार एस का क्या होगा, एस का कितना होगा, देखिए एच और ई का तो हमें पहले ही पता हो गया इकतालीस, और एस का कितना होगा, एस का भी आठ हो जाएगा, तो हम प्लस करेंगे तो उनचास हो जाएगा, तो ये भी हो गया, कंफर्म हो गया कि हमारा पैटर्न यही फॉलो होगा और यही ट्रिक लगेगी। अब देखिए टी का कितना होगा, ट्वेंटी हो जाएगा, टी का ट्वेंटी, तो टी को अगर हम टी का जो अपोजिट लेटर है वो क्या होता है, टी का अपोजिट कितना जी होता है, तो सेवन प्लस और एच और ई का कितना है इकतालीस है, और प्लस एम का कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, तो सबको जोड़ देंगे हम तो कितना हो जाएगा, देखिए सात पाँच बारह हो जाएगा, एक बचा और एक छः, सिक्सटी टू, मतलब कि ए वाला हमारा ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते इकहत्तर, यदि तीन दिसंबर दो हज़ार को रविवार था तो तीन जनवरी दो हज़ार एक को कितना था, मतलब कि एक महीने का अंतर है। अब देखिए संडे कब पड़ रहा है, तीन तारीख को पड़ रहा है, तो अगला संडे कब पड़ेगा, सात दिन बाद पड़ेगा, मतलब कि दस तारीख को पड़ेगा। फिर अगला संडे कब पड़ेगा, सत्रह तारीख को पड़ेगा। फिर अगला संडे कब पड़ेगा, चौबीस तारीख को पड़ेगा। फिर अगला संडे कब पड़ेगा, इकतीस तारीख को पड़ेगा। अब देखिए इकतीस तारीख को पड़ गया। अब इकतीस के बाद, और दिसंबर इकतीस का महीना होता है, इकतीस तारीख के बाद अब देखिए एक, दो और तीन दिन हमारे पास बचा, तो सोमवार, मंगल और बुध हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारे पास बिल्कुल सही हो जाएगा। स्वप्न का जैसे संबंध वास्तविकता से है, उसी प्रकार मिथ्या का संबंध सत्य से होगा। मतलब कि स्वप्न क्या होता है, स्वप्न हम बस हम देखते हैं और बाकी उसके बाद उसको अगर वो पूरा हो जाए तो वास्तविक हो जाता है। तो उसी प्रकार मिथ्या जो होता है वो झूठ होता है और वो सत्य हो जाए तो सत्य हो जाता है। ये देखिए स्टार, ये बस आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए है, लेकिन बहुत ही इजी है। अब देखिए सेवन इंटू टू करेंगे और प्लस टू कर देंगे, सॉरी सात दूना का चौदह प्लस चार या अट्ठारह हो जाएगा, तो अट्ठारह दूना के छत्तीस प्लस चार करेंगे चालीस हो जाएगा, और चालीस दूना के चालीस का दुगना करेंगे अस्सी प्लस चार करेंगे तो चौरासी हो जाएगा, और चौरासी चौरासी में क्या करेंगे, इसका दुगना करके चार जोड़ चार जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा, इसका दुगना करेंगे तो चार जोड़ कर ये हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में आ, कितने बड़े आ, कितने बड़े अक्षरों के दर्पण में समान प्रतिबिंब होता है। मतलब कि ये कह रहा है कितने अक्षर हैं जिनका, कितने अक्षर हैं जिनका प्रतिबिंब समान आता है। मतलब कि अगर आई का देखेंगे तो आई ही आएगा, एच का देखेंगे तो एच ही आएगा, ठीक है। अगर हम दर्पण लगा देंगे तो एच ही आएगा, ए का ए ही, ए ही मतलब एक जैसा आएगा, वाई का एक जैसा आएगा, एक्स का आएगा, डब्लू का आएगा, एम का आएगा, ठीक है। तो ऐसे हमारे पास कितने अक्षर हैं या वर्णमाला है, तो ये हमारे पास ग्यारह होंगे, आप लोग देख लीजिएगा। ओ भी हो जाएगा उसमें, ठीक है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क हमारे कानपुर में है। उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा परि, परिषद कब स्थापित किया गया? तो उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा परिषद जो था उन्नीस सौ पंचानवे में, पचहत्तर का बी, उन्नीस सौ पंचानवे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आई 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 वी आर जो है ये लखनऊ दिया है, जो कि ये वाराणसी में है, ठीक है, वाराणसी बनारस में है। तो हमारे पास ये ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है। अठहत्तर, निम्नलिखित निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें देख लीजिए, पीतल की मूर्तियां मथुरा, यही हमारे पास सम्मिलित नहीं है। ये पीतल की मूर्तियां मथुरा हमारे पास सम्मिलित नहीं है, ये मथुरा नहीं होगा। आगे देखते हैं, सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन सुम्मिलित कीजिए। तो इसमें क्या है, मेला और जनपद। तो सेवेंटी नाइन का हमारे पास ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। ए का दूसरा देवी पाटन मेला बलरामपुर में, बी का तीसरा। इसमें से अगर किसी आपको ये वाला अगर आता है, ये देवी पाटन मेला बलरामपुर, तो आपका ये ऑप्शन जो है कि बिल्कुल सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। और यही होता है, मतलब कि ऐसे क्वेश्चन में हम स्मार्टली खेलने का मतलब सोच सकते हैं और तभी खेल पाते हैं जब हमको कोई एक ऑप्शन पता हो बस, और बाकी सारे सारों की ज़रूरत नहीं। उत्तर प्रदेश में बुक्का जनजाति जो है वो बिजनौर में है, बुक्का जनजाति बिजनौर। उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य कृषि जलवायु क्षेत्र है, बहुत बार क्वेश्चन पूछ चुका गया है, ये है नौ। और ये कार्यकारी न्यायाधीश जो एक्टिंग जज होते हैं, एक्टिंग जज are appointed in both A and B. आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के अनुसार सही सुमिलित नहीं है? तो हमारे पास आ, ये डी जो है अधिकरण, अधिकरण यही सुमिलित नहीं है, बाकी सभी सुमिलित है और यही हमारे पास ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित में इसको भी सुमिलित मौलिक अधिकार है और ये दिया है हमारे पास अनुच्छेद, तो ये बी वाला जो है यही गलत है और यही हमारे पास सही होगा, बाकी सब सही है। आगे चलते हैं। पचासी, पचासी का हमारे पास जो आंसर है वो ए, नीला बॉक्स सहायिका। इसमें है डब्ल्यू टी ओ के अंतर्गत सरकारी न्यूनतम समर्थन मूल्य एवं बाजार मूल्य के अंतर जब सीधे किसानों को भुगतान किया जाता है तो उसे कहते हैं नीला बॉक्स सहायता। ठीक है, ब्लू बॉक्स सब्सिडीज। आगे चलते हैं। हाल ही में घोषित केंद्रीय बजट 2020-21 में निम्नलिखित में से योजना किस योजना में बजट आवंटन की तुलना में घटाया गया था? 19-20 की तुलना में घटाया गया था, तो ये मनरेगा में घटाया गया था। अगला क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर सत्तासी। निम्नलिखित उपायों पर विचार करें जिन्हें आरबीआई अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए प्रयोग में लाता है। तो ये हमारे पास जो हो जाएगा एक दो तीन, तीनों सही होंगे, एक दो तीन, ये ऑप्शन नंबर बी 87 का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम महीना क्या होता है? वो होता है चैत्र होता है।
नवरात्र को सरस्वती पूजा के रूप में निम्न राज्य में मनाया जाता है, तो ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। भारतीय संस्कृति पोर्टल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नब्बे का बी, केवल दूसरा सही है, पहला गलत है। आगे चलते हैं। आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि कितने आप लोगों के सही हुए हैं, ओके, ताकि आगे प्रिडिक्ट कर सके कि क्या कट ऑफ जा सकती है। 91 नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल, वायुमंडल की लंबवत संरचना में सबसे निचला परत कौन सा है? तो यह है ट्रोपोस्फियर। निम्नलिखित अम्लों में से किस अम्ल का उपयोग कार बैटरी में होता है? तो ये सल्फ्यूरिक एसिड या सल्फ्यूरिक अम्ल का। आलू के चिप्स में नाइट्रोजन भरा होता है। चौरानवे का ठोस अशुद्धियों के शुद्धिकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया उपयोग में नहीं लाई जाती? तो आसवन प्रक्रिया है जो है डिस्टिलेशन, वो नहीं लाई जाती। सफ़ेद प्रकाश में से उपस्थित निम्नलिखित में से कौन सा रंग जो है वो शीशा प्रिज्म में सबसे कम विचलित होता है? तो ये है हमारे पास रेड, रेड सबसे कम विचलित होता है। आगे चलते हैं। हींग जो प्राप्त होता है वो जड़ों से प्राप्त होता है। त्रिकोणी हृदय द्वारा होता है, ये उभयचर में त्रिकोणी हृदय होते हैं। Three chamber, three chambered heart. Haldi Ghati युद्ध में महाराणा प्रताप के अलावा राजपूत सेना का सेनापति कौन सा? तो हकीम सूर था, हकीम सूर। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, भारत में अंग्रेजों की सफलता तथा फ्रांसीसी की असफलता के कारण, तो इसमें था अंग्रेजों को बंगाल विजय के विजय से अपार धन और जनशक्ति का मिलना, अंग्रेजों की बेहतर नौ सैनिक ताकत। तो ये मेरे हिसाब से दोनों ही सही है, ठीक है। इसमें ए नंबर भी काफ़ी सही था क्योंकि जो अंग्रेजों की नौ सैनिक का ज़्यादा वो, चलिए ठीक है, नंबर सी मान लेते हैं। अगर आपको कोई कुछ लगे, तो अगर आपको लगे कि सी गलत है तो प्लीज़ कमेंट कर कर बताइएगा ज़रूर। मेरे हिसाब से सी। सेंचुरी पूरा करने वाले हैं हम लोग। और सौवां नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो है, सौवां नंबर जो क्वेश्चन होगा वो होगा निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो सौ का जो ए है, ए ही ए सुमेलित नहीं है। आगे चलते हैं दोस्तों, वीडियो पसंद आए, आपको लग रहा है कि मैंने थोड़ा बहुत मेहनत किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें और कुछ अच्छे अच्छे कमेंट भी कर दें। और कमेंट तो आप लोग करेंगे ही, अपना नंबर तो बताएंगे ही ना, तो फिर आगे बढ़ते हैं। 101 है, 101 का बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। रंपा विद्रोह जो है वो दूसरे नंबर पे है, अट्ठारह सौ उन्यासी से 80। पाबना किसान विद्रोह जो है वो चौथे नंबर का है, 1873 से 76। सी बंगाल नील विद्रोह ये अट्ठारह सौ उनसठ से 60, और बचा हमारे पास जयंतिया विद्रोह, ये अट्ठारह, ये जयंतिया विद्रोह काफ़ी मतलब कई बार पूछ दिया जाता है, तो 1860 से 63। आगे चलते हैं। दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपने आप को खलीफा घोषित कर लिया था? तो ये मुबारक खिलजी जी थे, इन्होंने ही अपने आप को खलीफा घोषित कर लिया था। निम्नलिखित में से कौन सा आज़ाद हिंद फौज से जुड़े नहीं थे? तो ये बीसी दत्त जो थे ये नहीं जुड़े हुए थे। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कांग्रेस को एक असंवैधानिक संस्था घोषित किया जाना, यही आ, मतलब सत्य नहीं है, बाकी सभी सही है। निम्नलिखित एक सौ पाँच निम्नलिखित अभि अभिनियमों अभिनियमों में से किसके द्वारा भारत परिषद इंडिया काउंसिल को समाप्त कर दिया गया? तो मार्ले मिंटो सुधार 1909 के तहत इसको समाप्त कर दिया गया। आगे चलते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है हमको और इसको क्या है, कालक्रम अनुसार लिखना है। तो 106 का हमारे पास ऑप्शन नंबर बी सही होगा। बी पहले हमारा अगस्त क्रांति या अगस्त प्रस्ताव, फिर दो क्रिप्स मिशन दूसरा नंबर, और फिर चौथा नंबर सी आर फार्मूला, ये तीसरा नंबर हो जाएगा, और चौथे पर हमारा आ जाएगा ये वेल वे, वेवेल योजना, वेवेल योजना। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें क्या है, सात का जो है बी है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा जो है ज्योतिबा फुले, यही सुमेलित नहीं है। बाकी इसमें निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो धान में बथुआ वाला खरपतवार नहीं होता है, गेहूं में होता है। तो हमारे पास बी ऑप्शन 108 का बी ऑप्शन सही होगा। ये सूची वन को सूची टू में फिर मिलान करना है, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। सूरजमुखी सभी मौसम, खरबूजा, खरबूजा क्या है, जायद की फसल है, और कपास की फसल खरीफ हो गया, खरीफ क्या फसल, अलसी रबी की फसल है। आगे चलते हैं।
फॉर्चून इंडिया की 500 कंपनी की सूची के अनुसार वर्ष 2019 में सबसे बड़ा निगम कौन था? तो रिलायंस इंडस्ट्री। 110 का सी, रिलायंस इंडस्ट्री सबसे बड़ी कंपनी थी। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है बीईओ का। आगे चलते हैं। बीईओ या उसमें कंप्यूटर असिस्टेंट किसी में ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ था। ये 111 का क्वेश्चन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, देख लीजिएगा आप लोग। आगे चलते हैं। 112, 112 का ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। लखनऊ डिफेंस एक्सपो 2020 एशिया का रक्षा उत्पाद का सबसे बड़ा एक्सपो था। एक्सपो का आयोजन भारत को उभरते हुए रक्षा उत्पादन केंद्र के रूप में प्रस्तुत करना था। बिल्कुल सही बात है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित केंद्रीय बजट, निम्नलिखित केंद्रीय बजट 2020-21 के अनुमानित आय के स्रोत सूची वन और सूची टू से हमको मिलाना है। सॉरी, ये सूची वन को सूची टू से मिलाना है। तो तेर, तेरह का हमारे पास डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। निगम कर दूसरे में अट्ठारह प्रतिशत, आय कर सत्रह प्रतिशत, सीमा शुल्क चार प्रतिशत और केंद्रीय उत्पादक शुल्क सात प्रतिशत। जेनेटिक उद्योग जो होता है वो कृषि में, कृषि में इसका यूज करते हैं जेनेटिक का। निम्नलिखित निम्नलिखित भारत की नदियों में कौन कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो ये माही नदी काटती है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी को पता होगा, सभी लोग कर कर भी आए होंगे। निम्नलिखित जनगणना जनगणना वर्षों में किसे भारत के जनांकीय इतिहास का महान विभाजक कहा जाता है? सॉरी, हाँ, बहुत गर्मी है इस वजह से थोड़ा सा वो हो गया, ठीक है, लेकिन अब नहीं होगा। सोल सोलह का होगा बी। 2021, 2021 को महान विभाजक कहते हैं जनगणना का। तुलबुल परियोजना, तुलबुल परियोजना ये झेलम नदी पे है। तुलबुल परियोजना झेलम नदी पे है, याद कर लीजिए, बहुत बार पूछा जाता है। ये 18 का डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। सभी कुछ ये सारे कथन जो है वो सही है। आगे चलते हैं। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना हुई थी, तो भारत सरकार ने इसकी स्थापना की थी 2010 में।
देश और लौह अयस्क को ये क्या करना, सुम, कौन सा सुमिलित नहीं है? तो बीसवां का सी ऑप्शन हमारे पास जर्मनी, नारमंडी, यही ये सही नहीं है, बाकी सभी सही है और यही ऑप्शन सी ऑप्शन सही होगा। बीस का सी ऑप्शन। निम्नलिखित में कौन सा एक सही सुमिलित नहीं है? और सॉरी सही सुमिलित है, सही सुमिलित है तो बी वाला ऑप्शन हमारा पास रूर औद्योगिक प्रदेश जो है जर्मनी, ये बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा अफ्रीका के पश्चिमी तट पर नहीं स्थित है? तो 22 का हमारे पास बी बोत्सवाना जो है अफ्रीका के पश्चिमी तट पे सम, मतलब स्थित नहीं है। वन अनुसंधान संस्थान ये देहरादून में है, बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत बार आया है। भारत का ओशनिक नेशनल पार्क जो है वो है कच्छ में। और भारत की पहली semi high speed train Vande Bharat कहाँ से चली थी? तो वाराणसी से नई दिल्ली के मध्य चली थी। भारत के निम्नलिखित नगरों में किस देश का प्रथम कृत्रिम रबड़ संयंत्र लगाया गया? तो ये हमारा लगाया गया है, ये पानीपत में लगाया गया है। 26 का जो है, 26 का, 126 का है पानीपत में ये लगाया गया है। भारत में सबसे बड़ी तेल शोधक ये जामनगर में है। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक लंबी तट सीमा शेयर करता है? तो ये गुजरात करता है। आगे निम्नलिखित में से शैल समूहों में कौन कौन भारत में अधिकतम मात्रा में कोयला कोयला के लिए गोंडवाना है और जितनी भी धातु वगैरह है उसके लिए धारवाड़ है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी उनतीस का सही हो जाएगा। कभी गोंडवाना पूछ देता है, कभी धारवाड़ पूछ देता है। तो धारवाड़ से याद रखिए, धारदार जो सामान होते हैं, धार मतलब जिसमें धार होती है तो उसमें क्या होगा, वो काट देगा, काट देगा तो ये तो धातु ही कर सकता है, तो उसके लिए धारवाड़ हो जाती है। और जो गोंडवाना शैल है इसमें क्या होता है, कोयला इसमें पाया जाता है। एक सौ तीस, एक सौ तीस का है, एक सौ तो इसका सी ऑप्शन सही है, दोनों बिल्कुल भी करेक्ट हैं, दोनों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हैं। Don't worry and be happy. आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। ये भी सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। ये हमारे पास इकतीस नंबर क्वेश्चन है, इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। महंत नृत्य गोपाल दास, तो इसका हो जाएगा हमारे पास। ये राम मंदिर वाला क्वेश्चन आ गया, राम मंदिर का ये लेटेस्ट क्वेश्चन है। ए का हो जाएगा हमारे पास। अगर थोड़ा बहुत भी आप लोग न्यूज़ देखे होंगे तो ये क्वेश्चन पक्का सही कर कर आए होंगे। ठीक है, आगे चलते हैं।
निम्नलिखित में से किस सर्वोच्च फिल्म को ऑस्कर मिला था? ये तो बड़ा ऑस्कर वाला जो मिला था ना, ये बहुत बड़ा मतलब फेमस मूवी हो गया था, सभी लोग देखें इसको, मज़ा लिए, अच्छी बात है, करना चाहिए, लेकिन साथ में लगे रहिए, अपने लक्ष्य को मत छोड़िए। खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल कहाँ से रही है? तो भुवनेश्वर में, ठीक है। आगे पैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है, ये भी कथन कारण से क्वेश्चन है और इसका जो है पैंतीस का, पैंतीस नहीं चौंतीस, चौंतीस का सी, चौंतीस का सी ऑप्शन ए गलत है और आर जो है असत्य है, ए सत्य है और आर जो है असत्य है। फरवरी 2020 में सीनेट ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को उनके विरुद्ध चल रहे महाभियोग से बरी कर दिया, तो ये सही था। सीनेट ने रिपब्लिक सांसदों की अपेक्षा डेमोक्रेटिक के सांसदों की संख्या अधिक है, तो ये गलत है। आगे चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया में फरवरी फरवरी मार्च फरवरी और मार्च 2020 के दौरान जो आईसीसी महिला वर्ल्ड कप 2020 आयोजित हुआ, उसमें कितनी टीमें पार्टिसिपेट की थी? तो उसमें दस टीमें, दस टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। कुष्ठ रोग के छत्तीस, एक सौ छत्तीस कुष्ठ रोग के खिलाफ, कुष्ठ रोग के खिलाफ की, किए गए प्रयासों हेतु व्यक्तिगत श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार, तो ये मिला था एन एस धर्म शक्तु को, एन एस धर्म शक्तु को। अब रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया, देखते हैं फटाफट देखते हैं। निम्नलिखित में से सभी विकल्प मतलब सही विकल्प को चुनना है। अब देखिए क्या है, अगर हम देखते हैं तो नौ साते तिरसठ, लेकिन चौदह साते तो कुछ नहीं है। तो अब देखिए डिजिट का सम कर कर देखते हैं तो छः तीन नौ हो गया और छः आठ चौदह हो गया। इसमें सही युग में देखिए ड्रैगन, डायनासोर ड्रैगन, तो उसी तरह हिम और बर्फ, मतलब कि डायनासोर और ड्रैगन लगभग सेम प्रजाति के हैं, बस ड्रैगन क्या करता है वो आग उगलता है और डायनासोर आग नहीं उगलता है। हिम और बर्फ, जो बर्फ होता है वो घरेलू यूज के लिए होता है, हिम जो होता है स्नोफॉल जो मतलब प्राकृतिक बर्फ होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन बहुत मस्त है, आज देखिए क्या है, आठ दुना के सोलह, आठ दुना के सोलह करेंगे, आठ दुना का सॉरी ऐसे कर लेते हैं, फिर से देख लीजिए, ये देखिए सीरीज का क्वेश्चन है, आठ दुना के सोलह, सोलह माइनस एक तो हमारे पास पंद्रह आ जाएगा। पंद्रह दुना के तीस हो गया तो माइनस दो करेंगे तो हमारे पास अट्ठाईस होगा। अट्ठाईस दुना के कितना होता है, छप्पन होता है, छप्पन होता है। माइनस तीन करेंगे तो हमारे पास तिरपन हो जाएगा। तिरपन दुना का एक सौ छः होता है, तो अब पहले एक माइनस किया, फिर दो, फिर तीन, अब चार माइनस करेंगे तो एक सौ दो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो आंसर नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा। आगे देखते हैं इसको, इसमें कुछ नहीं करना था, खाली कंफ्यूज, बस हम हम लोगों को कंफ्यूज किया था। देखिए अट्ठारह का हाफ करेंगे तो नौ हो जाएगा, छब्बीस का हाफ करेंगे तो तेरह हो जाएगा, बीस का हाफ करेंगे तो दस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ओ सर, अरे ख़त्म हो गया। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग इसको देखिए और अच्छे से अपना अपना भी नंबर कमेंट करिए कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने अटेम्प्ट किए ये बताइए कि ताकि हम क्या कर सकते हैं, आपकी कट ऑफ का प्रिडिक्शन कर सके कर सकते हैं। और धैर्य बनाकर देखने के लिए thank you so much. Video पसंद आएगा तो लाइक कर दें, कमेंट करें और प्लीज़ दोस्तों शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर से करें। और वीडियो देखने के लिए thank you all.